हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का GK Zone में। तो आज गाइज हम practice set नंबर 8 को कंप्लीट करने वाले हैं। तो समय काफ़ी कम बचा है, इसलिए मैं एक दिन में दो दो वीडियो बना रही हूँ। तो हो सकता है कि मैं पूरा वीडियो को एक्सप्लेन नहीं कर पाऊंगी, तो जल्दी जल्दी मैं टिक कर दूंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला है मुंडा शासन व्यवस्था के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? तो ऑप्शन पढ़ते हैं। मुंडा का पद वंशानुगत होता है। दूसरा है मुंडा का कार्य, मुंडा का प्रमुख कार्य ग्रामीणों से लगान वसूलना होता है। तीसरा, मुंडा गांव के विवादों का निपटारा नहीं करता है, बल्कि यह पंचायत द्वारा किया जाता है। तो ये तीसरा स्टेटमेंट गलत है। मुंडा शासन व्यवस्था में मुंडा गांव के विवादों का भी निपटारा करता है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। युवा गृह और जनजाति, गितियोड़ा, कोड़वा, गीतियो और घोटू। तो घोटू इसका मैंने एक ट्रिक बना बताया था, अगर आपने देखा होगा तो आप तुरंत ही टिक कर लेंगे और पढ़ा होगा तो भी टिक कर लेंगे। तो चलिए देखते हैं। पहला देखिए गितियोड़ा हो, ये सही है। उसके बाद देखिए कोड़वा, सोरिया पहाड़िया का है कोड़वा, ये भी सही है। दूसरा, तीसरा देखिए गीतियो उराव का, उराव का जो युवा गृह है धुमकुड़िया है। और घोटुल जो है युवा गृह खड़िया जनजाति का नहीं, घोटुल संथाल और गोंड जनजाति का है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? 1 और 2 केवल सही है, इसका मतलब आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। गीतियो युवा गृह खड़िया जनजाति में प्रचलित है, वहीं घोटुल युवा गृह संथाल और गोंड जनजाति में प्रचलित है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। पढ़ा पंचायत शासन व्यवस्था में मांझी के संदर्भ में निम्नलिखित कथन पर विचार कीजिए। पहला है मांझी गांव के प्रधान का सहयोगी होता है। दूसरा, महतो के पंचायती आदेशों को लोगों तक पहुंचाने का कार्य मांझी करता है। तो पढ़ा पंचायत शासन व्यवस्था किसकी है? पढ़ा पंचायत शासन व्यवस्था उरांव जनजाति की है। और उरांव जनजाति का प्रमुख जो होता है वो महतो कहलाता है और उसका एक सहयोगी होता है जिसे मांझी कहते हैं। और मांझी जो है महतो के पंचायती आदेशों को लोगों तक पहुंचाने का काम करता है। यानी कि दोनों स्टेटमेंट सही है, इसलिए आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। चलिए चौथा देखते हैं। निम्नलिखित में से किस जनजाति के परंपरागत जातीय पंचायत का प्रमुख मुकदम कहलाता है? तो ये हमने देखा था, कल की वीडियो में भी क्वेश्चन आया था कि बैगा जनजाति के जातीय पंचायत को मुकदम कहा जाता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? बैगा जनजाति। पांचवा है मांझी परगना शासन व्यवस्था में किस त्योहार या उत्सव की सूचना ग्रामीणों तक पहुंचाता है? सॉरी, किसी त्योहार या सूचना की आ, किसी उत्सव की सूचना कौन पहुंचाता है? तो वो व्यक्ति है गुंडैत, गुड़ैत है। ठीक है, नेक्स्ट है झारखंड की किस जनजाति को धनबाद में सरदार कहा जाता है? तो ये भूमिज जनजाति को धनबाद में सरदार कहा जाता है। नेक्स्ट देखते हैं सातवां नंबर प्रश्न, ढोकलो सोहर शासन व्यवस्था के संदर्भ में कौन सा बेमेल है? पहला पद है, दूसरा में कार्य दिया हुआ है। तो पहला देखिए दीवान तो राजा का सलाहकार, कालो राजा का वकील, तिंजोक्कड़ राजा का कोषाध्यक्ष और लिखाकड़ राजा का मंत्री। तो कौन सा पद जो है बेमेल है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। कालो जो है पाहन ढोकलो सोहर शासन व्यवस्था में गांव का धार्मिक प्रधान है, ना कि राजा का वकील। नेक्स्ट आठवां नंबर सवाल, भैयारी का संबंध किस जनजाति से है? तो भैयारी का संबंध पहाड़िया जनजाति से है। पहाड़िया जनजाति में 8 से 10 गांव को मिलाकर एक अंतर ग्रामीण पंचायत का गठन होता है जिसे भैयारी कहते हैं। नेक्स्ट है सदानों के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है? पहला गैर जनजातीय वर्ग है, दूसरा गैर हिंदू वर्ग है, तीसरा गैर मूल निवासी वर्ग है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा कि केवल एक कथन सत्य है, बाकी सब असत्य है। कैसे? कि जो गैर जनजातीय तो है ही, लेकिन ये हिंदू वर्ग है, अधिकांशतः हिंदू वर्ग है और ये मूल निवासी भी है, तो ये तो गलत लिखा हुआ है, दूसरा स्टेटमेंट भी गलत है। सदान झारखंड के गैर जनजातीय वर्ग है, किंतु ये अब यहाँ के मूल निवासी माने जाते हैं। साथ ही सदानों को प्रजातीय दृष्टि से आर्य तथा धार्मिक दृष्टि से हिंदू माना जाता है।
नेक्स्ट है निम्नलिखित परंपरागत आदिवासी आभूषणों में किसे हाथ में पहना जाता है? तो किसे हाथ में पहना जाता है? छूछी, हंसुली, कर्णफूल, इनमें से कोई नहीं। तो हंसली आपको पता होगा गर्दन में पहना जाता है, कर्णफूल कानों में पहना जाता है, जबकि छूछी जो है, छूछी जो है नाक में पहना जाता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इनमें से कोई नहीं, इसका आंसर हो जाएगा डी। नेक्स्ट है, करो या मरो अंग्रेजों हमारी माटी छोड़ो, ये नारा किसने दिया था? तो ये नारा जो है संथाल विद्रोह के नेता सिद्धू कान्हू सॉरी सिद्धू मुर्मू ने दिया था। झारखंड में चार सगे भाई थे, सिद्धू, कान्हू और चांद और भैरव। इन्होंने अंग्रेजों, जमींदारों और साहूकारों के विरुद्ध अठारह सौ पचपन छप्पन में अठारह सौ पचपन छप्पन में संथाल विद्रोह का नेतृत्व किया, जिसमें सिद्धू ने आंदोलन स्थल भोगनाडीह में नारा दिया था, करो या मरो अंग्रेजों हमारी माटी छोड़ो। नेक्स्ट है बारहवां नंबर सवाल, झारखंड का वह विद्रोही आदिवासी नेता जो अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोह कर, आंदोलन करते हुए अपने परिवार सहित लगभग डेढ़ सौ लोगों के साथ वीर गति को प्राप्त हुआ था, तो वो कौन था? कोल विद्रोह के जननायक बुद्धू भगत। कोल विद्रोह के अग्रणी नेताओं में बुद्धू भगत का नाम आता है, जिन्होंने अपनी जमीन छीने जाने तथा उत्पीड़न से तंग आकर विद्रोह किया और अपने परिवार सहित अंग्रेजों की विशाल सेना से डटकर मुकाबला किया, लेकिन अंततः 1832 में लगभग डेढ़ सौ साथियों के साथ वीरगति प्राप्त हुआ। नेक्स्ट है तेरहवां नंबर सवाल, संथालों के संस्थापक पिता माने जाते हैं, तो वो है लुगुबुरु। संथाल झारखंड की सबसे बड़ी जनजाति है संथाल। संथालों के संस्थापक पिता लुगुबुरु माने जाते हैं। बुरु बोंगा मुंडाओं का पहाड़ देवता है। मरांग बुरु कौन है? मरांग बुरु मरांग बुरु संथालियों के दूसरे बड़े देवता तथा सिंह बोंगा संथालियों के सबसे बड़े देवता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, चौदहवां नंबर सवाल देखते हैं। बहुचर्चित खरसावां गोलीकांड क्या है, जिसमें सौ से अधिक लोग मारे गए थे? तो खरसावां गोलीकांड के बारे में मैंने पढ़ाया हुआ है। एक सेकंड, क्वेश्चन कहाँ चला गया? तो खरसावां गोलीकांड जो है, आजादी के बाद खरसावां के उड़ीसा राज्य में विलय के विरुद्ध लोग प्रदर्शन कर रहे थे, उसी दौरान जो है गोलीकांड की घटना हुई थी। खरसावां गोलीकांड कब हुआ था? एक जनवरी 1948 को। आजादी के बाद खरसावां को उड़ीसा में विलय की घोषणा की गई थी, जिसके खिलाफ आदिवासी महासभा ने एक सभा का आयोजन किया, जिस भीड़ में उड़ीसा पुलिस ने फायरिंग की और इसमें 100 से अधिक लोग मारे गए और लगभग 400 लोग घायल हुए थे। नेक्स्ट, निम्नलिखित कथनों निम्नलिखित में सत्य कथन की पहचान कीजिए। पहला है झारखंड मुक्ति मोर्चा के संस्थापक शिबू सोरेन है। तो हाँ, झारखंड मुक्ति मोर्चा की स्थापना तीन लोगों ने की थी, जिसमें से शिबू सोरेन भी एक है। दूसरा है सोनोत संथाल समाज के संस्थापक विनोद बिहारी महतो है। तो विनोद बिहारी महतो शिव पंद्रह नंबर का ये जो सोनोत संथाल समाज के संस्थापक विनोद बिहारी महतो नहीं है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए सही है। तो सोनोत संथाल समाज की स्थापना किसने की थी? सोनोत संथाल समाज की स्थापना की थी शिबू सोरेन ने। 1970 में शिबू सोरेन द्वारा संथाल सिनोत सोनोत संथाल समाज की स्थापना शिबू सोरेन ने कब की थी? 1970 में। और जो विनोद बिहारी महतो इन्होंने शिवाजी समाज की स्थापना की थी। 1970 में शिबू सोरेन द्वारा सोनोत संथाल समाज की स्थापना की गई थी और 4 फरवरी चार फरवरी 1973 को विनोद बिहारी महतो के साथ शिबू सोरेन ने संयुक्त रूप से झारखंड मुक्ति मोर्चा की स्थापना की थी। इसमें और एक व्यक्ति थे ए के राय। चलिए नेक्स्ट देखते हैं सोलहवा, सरहुल झारखंड का प्रमुख त्योहार है, मनाया जाता है। तो सरहुल त्योहार कब मनाया जाता है? चैत्र माह की शुक्ल पक्ष की तृतीया को मनाया जाता है, ना कि कृष्ण पक्ष की। आंसर हो जाएगा बी। सरहुल जो है जनजातियों का सबसे बड़ा त्योहार है और विभिन्न जनजातियां इसे भिन्न भिन्न नामों से बुलाती है। जैसे उरांव जनजाति से खद्दी कहती है, संथाल जनजाति में बाघ परब कहते हैं और खड़िया जनजाति से जरकोर कहती है। सत्रहवां नंबर सवाल देखते हैं, जनजातियों के भौगोलिक विस्तार के संदर्भ में एक असंगत है। तो जनजाति और भौगोलिक विस्तार की बात करें तो चेरो पलामू प्रमंडल सही है, हो जनजाति कोल्हान प्रमंडल, उरांव जनजाति उत्तरी छोटा नागपुर प्रमंडल, कोरवा जनजाति जो है ये गलत दिया हुआ है। कोरवा जनजाति मुख्यतः पलामू प्रमंडल इसका आंसर होना चाहिए, क्योंकि कोरवा जनजाति मूलतः पलामू, लातेहार और गढ़वा अर्थात पलामू प्रमंडल में सर्वाधिक संकेंद्रित है। इसके अलावा कोरवा जनजाति कुछ क्षेत्र में गुमला क्षेत्र में भी पाई जाती है। तो इस तरह से हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। कोल्हुआ पहाड़ संबंधित है, तो किस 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 का तीर्थ स्थान है ये? तो ये तीनों जनजाति हिंदू, बौद्ध और जैन का तीर्थस्थल के रूप में प्रसिद्ध है। कोल्हुआ पहाड़ी चतरा में है और ये कौलेश्वरी मंदिर, कोल्हुआ पहाड़ में जो कौलेश्वरी मंदिर है जिसमें माँ दुर्गा के रूप में दुर्गा के एक रूप माँ कौलेश्वरी की प्रतिमा है। साथ ही इस पहाड़ी पर जैन धर्म के दसवें तीर्थंकर शीतलनाथ ने तप किया था तथा इस पहाड़ पर ही भगवान बुद्ध की एक ध्यानमग्न मुद्रा की प्रतिमा भी स्थापित है। अतः कोल्हुआ पहाड़ जो है हिंदू, बौद्ध और जैन धर्म तीनों का संगम स्थल है। नेक्स्ट है, जिसे हम प्रायः गुलगुलिया, घुमक्कड़ जैसे नामों से बुलाते हैं, जो जड़ी बूटी के अच्छे जानकार होते हैं, झारखंड की वह कौन सी जनजाति है? तो ये जनजाति है बंजारा। तो बंजारा जनजाति झारखंड की एक अल्पसंख्यक जनजाति है और ये तीन उपजातियों में विभाजित है। एक है गुलगुलिया जो भिक्षुक वर्ग है तथा दूसरा है कंजर आपराधिक वर्ग प्रमुख है। तो तीन उपजातियों में प्रमुख कौन सा है? गुलगुलिया जो भिक्षुक वर्ग है और दूसरी कंजर या आपराधिक वर्ग है। ये जनजाति जड़ी बूटी के अच्छे जानकार होते हैं। नेक्स्ट है, वर्तमान तक झारखंड में नियुक्त राज्यपाल में सबसे लंबा कार्यकाल किनका रहा है? तो वो है द्रौपदी मुर्मू जी। अभी तो वर्तमान समय में राष्ट्रपति है। मार्च 2021 तक के कार्यकाल के दौरान द्रौपदी मुर्मू का कार्यकाल रहा है सर्वाधिक लंबा, पांच वर्ष दस महीने और नौ दिन। कब से कब तक थी? 18 मई 2015 से लेकर 27 मार्च 2021। और ये पाँच वर्ष दस माह और नौ दिनों तक का कार्यकाल है जो कि सबसे लंबा है। सैयद अहमद लगभग तीन वर्ष दस महीने, सैयद सिब्ते रजी चार वर्ष सात महीने तक और एम राजा जोइस लगभग एक वर्ष तक झारखंड के राज्यपाल रहे हैं। चलिए आगे देखते हैं। इक्कीसवां नंबर सवाल है, झारखंड के सभी लोक साहित्यों में सर्वाधिक लेखन किस लोक साहित्य का हुआ है? तो झारखंड की सर्वाधिक लेखन जो है कुडुक लोक साहित्य का हुआ है और कुडुक लोक साहित्य किनका है? उरांव जनजाति का है। नेक्स्ट है, छऊ नृत्य के संबंध में असत्य कथन की पहचान कीजिए। तो छऊ नृत्य जो है यह पुरुष प्रधान है, ये सत्य है। इस नृत्य में कथोपकथन का उपयोग होता है, तो ये कथन जो है गलत है।
इसकी दो विधियां हैं, हथियार रस और कालीभंज रस। इस नृत्य का उद्भव झारखंड के सरायकेला जिले में हुआ है। तो देखिए इस नृत्य को मुखौटा पहनकर किया जाता है, अतः इसमें कथोपकथन का प्रयोग नहीं होता है, ठीक है। और दूसरा देखिए, यह नृत्य झारखंड के सरायकेला के साथ साथ उड़ीसा के मयूरभंज तथा पश्चिम बंगाल के पुरुलिया में भी प्रचलित है, प्रचलित है, लेकिन इसकी उत्पत्ति झारखंड के सरायकेला से हुई है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, इस नृत्य में कथोपकथन नहीं होता है क्योंकि मुखौटा पहनकर जो नृत्य करने वाले होते हैं वो मुखौटा पहने रहते हैं। तेईसवां नंबर सवाल है, केतई सुंदर देश हमर झारखंड डेरा, जहाँ करे ऋषि मुनि सूफी संत फेरा। झारखंडी संस्कृति पर यह गीत किसने लिखा और सुरीली आवाज में गाया है? तो ये किसने लिखा है? मधु मंसूर ने, मंसूरी ने। तो झारखंड के लोकप्रिय लोक गायक है मधु मंसूरी हंसमुख। इनका, इनके गीत, यह गीत जो है इन्हें 2019 में पद्मश्री पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। चौबीसवां नंबर सवाल है, झारखंड के किस स्थान पर ब्रिटिश कालीन एक अंग्रेज युवती व एक आदिवासी चरवाहे की प्रेम गाथा का उल्लेखनीय साक्ष्य मिलता है? तो ये बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, यह होगा नेतरहाट का पठार। छोटा नागपुर की रानी व पहाड़ों की मलिका के नाम से सुंदर व मनोरम प्राकृतिक दृश्य स्थल नेतरहाट की पठारी में ब्रिटिश कालीन एक अंग्रेज अधिकारी की बेटी और नेतरहाट का ही एक आदिवासी बांसुरी वादक चरवाहे की किंवदंती कहानी वहां आज भी अभिलेखित अभिलेखित साक्ष्य में मौजूद है। ज्ञात हो कि नेतरहाट जो है सूर्योदय और सूर्यास्त का स्थल के रूप में प्रसिद्ध है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सरहुल पर्व के संदर्भ में असत्य कथन की पहचान कीजिए। पहला, यह चैत्र माह की शुक्ल पक्ष की तृतीया को मनाया जाता है, तो हाँ ये सही है। यह तीन दिवसीय पर्व है, तो यह गलत है, तीन दिवसीय नहीं चार दिवसीय पर्व है। इस त्योहार में सरना स्थल को घेरा जाता है, यह प्रकृति से संबंधित त्योहार है। तो देखिए सरहुल चार दिवसीय त्योहार है। पहला दिन घर में जल छिड़काव होता है, दूसरा दिन उपवास रखा जाता है, तीसरा दिन सरई फूल की पूजा होती है और चौथे दिन फूल का विसर्जन हो जाता है और विसर्जन स्थल को क्या कहते हैं? गिड़िया कहते हैं। नेक्स्ट देखते हैं छब्बीसवां नंबर सवाल, झारखंडी भाषा साहित्य संस्कृति अखड़ा का गठन कब हुआ था? इसका आंसर हो जाएगा 2003 में, नहीं नहीं सॉरी 2003 नहीं 2014। झारखंडी भाषा साहित्य संस्कृति अखड़ा का गठन 2014 में हुआ था। नेक्स्ट देखते हैं सत्ताईसवां, एनसाइक्लोपीडिया मुंडारिका के में किस भाषा के अनेक लोक कथाओं व लोकगीतों का संकलन है? तो ये मुंडा मुंडारी भाषा में लिखा हुआ है एनसाइक्लोपीडिया मुंडारिका। इसमें जो है हो जनजाति की भाषा की अनेक लोक कथाओं व लोकगीतों का संकलन मिलता है। एनसाइक्लोपीडिया मुंडारिका के लेखक कौन है? जॉन हॉफमैन है और 1915 ईस्वी में इसकी रचना की गई थी। इस रचना को मुंडारी भाषा की प्रमुख रचना मानी जाती है क्योंकि इस साहित्य में मुंडारी भाषा एवं साहित्य का विश्वकोश माना जाता है। साथ ही इस साहित्य में हो भाषा की भी अनेक लोक कथाओं का लोक मिश्रण मिलता है, लोकगीतों का मिश्रण मिलता है। चलिए आगे देखते हैं। अनंत सहाय अखौरी की रचना है, तो ग्रह का फेर जो है अनंत साहेब अखौरी, अनंत सहाय अखौरी की रचना है। तो 26 का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर छब्बीस नहीं सॉरी अट्ठाईस का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए।
नेक्स्ट है उनतीसवां, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मन की बात में आ, किस भाषा के आदिम जनजाति युवक के 12 वर्षों की अथक मेहनत से संग्रहित विलुप्त हो रही भाषा के भाषा शब्दकोश में के संरक्षित करने के लिए प्रशंसा की गई है? इसका आंसर हो जाएगा कोरवा भाषा। गढ़वा जिले के आदिम जनजाति पारा शिक्षक हीरामन कोरवा ने कोरवा भाषा के संरक्षण के लिए कोरवा भाषा शब्दकोश तैयार किया है, जिसकी तारीफ मन की बात में प्रधानमंत्री मोदी ने किया है। तीसवा नंबर सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सी झारखंड झारखंड भाषा बोली अक्षरशः जनजाति के साथ साथ भाषा के लिए भी प्रयोग में लाई जाती है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी, उपर्युक्त सभी। तो देखिए कोल जनजाति भी है, कोल भाषा भी है, खड़िया जनजाति भी है, खड़िया भाषा भी है, हो जनजाति भी है और हो भाषा भी है। चलिए आगे देखते हैं। राज्य स्तरीय संस्थाओं में कौन एक रांची में अवस्थित नहीं है? तो पहला है फैकल्टी ऑफ फॉरेस्ट्री, दूसरा है कॉलेज ऑफ फॉरेस्ट्री, तीसरा होम्योपैथिक महाविद्यालय और चौथा कौन सा है? होम्योपैथिक कॉलेज एंड हॉस्पिटल। तो इसका आंसर हो जाएगा option number D, homeopathic college and hospital. ये जो है दुमका जिले में अवस्थित है, बाकी सब जो है रांची में अवस्थित है। बत्तीस निम्नलिखित संस्थाओं में सर्वाधिक प्रचलित है, सॉरी सर्वाधिक प्राचीन है, मतलब सबसे पुराना कौन सा है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? रीनपास रांची। रीनपास रांची की स्थापना 1925 में हुई थी। आईएसएम धनबाद की 1926 में, बीआईटी सिंदरी की स्थापना उन्नीस सौ उनचास में हुई थी 1949 में, और रांची विश्वविद्यालय की 1960 में। निम्न कथनों पर विचार कीजिए। पहला, छावनी बोर्ड भारत के रक्षा मंत्रालय के तहत कार्य करती है, तो ये तो सही है। ओहो, क्वेश्चन नंबर कितना था? 33, तो ये कथन सही है। दूसरा देखते हैं, झारखंड में दो छावनी बोर्ड है, गलत। झारखंड में केवल एक छावनी बोर्ड है, वो है रामगढ़, तो इसका मतलब केवल कथन एक सही है। जिन शहरों में सैन्य छावनियां होती हैं वहां छावनी बोर्ड का गठन किया जाता है। ये रक्षा मंत्रालय के अधीन कार्य करता है और झारखंड में एकमात्र छावनी बोर्ड है रामगढ़, रामगढ़ में अवस्थित है। नेक्स्ट देखते हैं चौंतीसवां नंबर सवाल, महेंद्र सिंह धोनी ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास की घोषणा कब की थी? तो इसका आंसर हो जाएगा पंद्रह अगस्त सन 2020 को। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की थी पंद्रह अगस्त 2020 को। चलिए आगे बढ़ते हैं पैंतीसवां, व्यक्ति का नाम और संबंध। अरुणा मिश्रा का संबंध धावक नहीं, ये गलत है, पहला ही स्टेटमेंट गलत दे दिया गया है। अरुणा मिश्रा जो है मुक्केबाजी से संबंधित है, जबकि प्रेमलता अग्रवाल पर्वतारोही है, दीप सेन गुप्ता शतरंज खिलाड़ी है और ईशान जग्गी जो है ये क्रिकेटर है। तो चलिए छत्तीसवां देखते हैं, वुमेन आईपीएल 2023 में झारखंड राज्य से कितनी महिला खिलाड़ी शामिल थी? नीलामी में खरीदी गई कितनी महिलाएं शामिल थी? इसका आंसर होगा एक। पहली बार आयोजित वुमेन प्रीमियर लीग 2023 में झारखंड से एक खिलाड़ी कौन है? इंद्रानी राय। इंद्रानी राय, इंद्रानी राय जो है नीलामी में खरीदी गई। ये रॉयल चैलेंजर बेंगलुरु की ओर से शामिल थी। यद्यपि इन्हें एक भी मैच खेलने का मौका नहीं दिला मिला, मतलब मैच खेलने का मौका नहीं मिला, लेकिन ये शामिल थी।
चलिए आगे देखते हैं। पांचवें खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2023 में झारखंड राज्य के निम्नलिखित में से किस खिलाड़ी ने 800 मीटर और 1500 मीटर में गोल्ड जीता? तो वो है आशा किरण बारला। अट्ठाईसवां अड़तीसवां नंबर सवाल है, संस्थान और स्थान कौन सा बेमेल है चुनना है? तो हिंदी हिंदी विद्यापीठ जो है दुमका में नहीं, देवघर में है, तो पहला ही गलत हो जाएगा। हिंदी विद्यापीठ देवघर में है, जिसकी स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ उनतीस में हुई थी। जबकि राजेंद्र लॉ कॉलेज हजारीबाग में है, पाटलिपुत्रा मेडिकल कॉलेज धनबाद में है और एमजीएम मेडिकल कॉलेज जमशेदपुर में है। अब जो है पाटलिपुत्र का नाम जो है चेंज कर दिया गया है और ये इसका नाम बदल कर क्या कर दिया गया है? निर्मल महतो मेडिकल कॉलेज, शहीद निर्मल महतो मेडिकल कॉलेज कर दिया गया है। तो चलिए आगे देखते हैं। थर्टी नाइन्थ नंबर सवाल है, छोटा नागपुर काश्तकारी अधिनियम 1908 के अनुसार स्थायी भूधृति का तात्पर्य क्या है? तो अस्थायी भूधृति का तात्पर्य है वंशानुगत भूधृति से। नेक्स्ट है, छोटा नागपुर काश्तकारी अधिनियम 1908 के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला है, इस अधिनियम में खड़ी फसल को चल संपत्ति माना जाता है, तो ये सही है। दूसरा है, इस अधिनियम के अनुसार अस्थायी बंदोबस्ती का तात्पर्य 1973 ईस्वी में बंगाल, बिहार और उड़ीसा के संबंध में किए गए स्थायी बंदोबस्ती से है। तो देखिए इसका आंसर जो है दूसरा तो बिल्कुल गलत होना चाहिए, लेकिन इसमें तीनों सही दिया, क्योंकि देखिए स्थायी बंदोबस्ती 1973 में नहीं बल्कि 1793 में आया था, तो मेरे अकॉर्डिंग तो दूसरा गलत है। इस अधिनियम में रैयत को तीन प्रकारों में वर्गीकृत किया गया है, तो मेरे हिसाब से आंसर होना चाहिए सी, पर आंसर दिया हुआ है डी। अब आप कमेंट में बताइए कि इसका आंसर क्या होना चाहिए। नेक्स्ट है 41, छोटा नागपुर काश्तकारी अधिनियम 1908 की धारा 21 के तहत किसी रैयत द्वारा अपनी जोत पर निर्मित तालाब के उत्पादों में रैयत व भूस्वामी का हिस्सा कितना है? तो ये क्वेश्चन जो इतनी बार रिपीट हुआ कि मुझे याद हो गया इसका आंसर। रैयत का हिस्सा होगा ग्यारह बटे बीस और भूस्वामी का हिस्सा होगा नौ बटे बीस। यदि न्यायालय के लिए किसी भूमि संबंधी शर्त के मूल्य का निर्धारण करना आवश्यक हो तो छोटा नागपुर काश्तकारी अधिनियम 1908 की धारा 103 के तहत यह मूल्य पिछले डैश वर्षों या उससे कम अवधि का मूल्य औसत मूल्य माना जाएगा। तो इसका आंसर कितना हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा 10 वर्ष। यदि न्यायालय के लिए यदि न्यायालय के लिए किसी भूमि संबंधी शर्त के मूल्य का निर्धारण करना आवश्यक हो तो छोटा नागपुर काश्तकारी अधिनियम 1908 की धारा 103 के तहत यह मूल्य पिछले 10 वर्षों या उससे कम अवधि का औसत मूल्य माना जाएगा। नेक्स्ट है 43 नंबर, संथाल परगना काश्तकारी अधिनियम की धारा डैश में प्रावधान किया गया है कि रैयत को अपने जोत पर बिना किसी अधिकार शुल्क या फिर प्रभार के ईंट और खपड़े बनाने का अधिकार है। ये भी क्वेश्चन इतनी बार रिपीट हुआ कि मुझे याद हो गया। आंसर हो जाएगा आर्टिकल 15। चवालीसवां है संथाल परगना काश्तकारी अधिनियम उन्नीस सौ उनचास की धारा 9 के अनुसार, तो 9 के अनुसार क्या हो जाएगा? ग्राम प्रधान को पदांतरण का अधिकार नहीं है। ये भी क्वेश्चन देखिए, सेट बनाने से मुझे एक फायदा हुआ है कि सेट बनाने से एसपीटी और सीएनटी के जो बहुत सारे एक्ट होते हैं मुझे याद हो गए हैं जेन्युइनली, तो उसी प्रकार से आपको भी जरूर याद हो गया होगा। जैसे खपड़ा और ईंट बनाने का अधिकार मुझे याद हो गया, आर्टिकल जो है एसपीटी की धारा 15 में दिया हुआ है, और 15 के बाद जो है तालाब बनाने वाला 16 में दिया हुआ है। इस तरीके से मुझे याद हो गया कुछ कुछ चीजें। उसी प्रकार से एसपीटी एक्ट में धारा 9 भी मुझे याद हो गया कि ग्राम प्रधान को पदांतरण का अधिकार नहीं है। तो सेट बनाने से तो फायदा होता है दोस्तों, इसलिए पूरा वीडियो को देखा कीजिए। आप लोग लगभग 5 या 6 मिनट ही देखते हैं, मुझे पता है।
चलिए पैंतालीसवां देखते हैं। संथाल परगना काश्तकारी अधिनियम उन्नीस सौ उनचास की धारा पचपन के अनुसार यदि किसी जमींदार द्वारा किसी रैयत के विरुद्ध लगान की वसूली हेतु कोई मुकदमा किया जाता है तो पहले मुकदमे के डैश के भीतर लगान की वसूली हेतु दूसरा मुकदमा दायर नहीं किया जा सकता है। तो वो कितना होगा? छह महीने के भीतर लगान की दूसरी वसूली हेतु दूसरा मुकदमा दायर नहीं किया जा सकता है और ये धारा पचपन में दिया हुआ है। नेक्स्ट है, संथाल परगना काश्तकारी अधिनियम उन्नीस सौ उनचास की किस धारा के तहत कोई रैयत स्वयं या अपने परिवार के घरेलू या कृषि संबंधी परियोजना के लिए अपनी जोत पर कच्चा या पक्का मकान बना सकता है? तो ये धारा जो है अठारह हो जाएगा। नेक्स्ट है फोर्टी सेवंथ नंबर सवाल है, संथाल परगना काश्तकारी अधिनियम उन्नीस सौ उनचास की धारा बाईस के अनुसार रैयत के गांव से अस्थायी अनुपस्थिति या हल बैल की क्षति की दशा में यदि कोई अवधि नहीं दी गई है तो डैश वर्ष की अवधि के बाद जोत छोड़ दिया जाएगा। इसका आंसर है दस वर्ष। तो संथाल परगना काश्तकारी अधिनियम की धारा बाईस के अनुसार रैयत के गांव में अस्थायी अनुपस्थिति या फिर हल बैल की क्षति की दशा में यदि कोई अवधि नहीं दी गई है तो दस वर्ष की अवधि के बाद जोत छोड़ दिया जाएगा। अड़तालीसवां नंबर सवाल देखते हैं। संथाल परगना काश्तकारी अधिनियम उन्नीस सौ उनचास की धारा छप्पन में प्रावधान के प्रावधान में कौन सा सही है? तो पहला है, उपायुक्त के आदेश के बिना कृषि भूमि से कोई व्यक्ति नहीं निकाला जा सकता है। दूसरा है, किसी व्यक्ति के जोत से निकाले जाने पर उपायुक्त उसे अपनी भूमि पर कब्जा बनाए रखने का आदेश दे सकता है। तो ये दोनों कथन सत्य है। इसका आंसर है सी। नेक्स्ट है, पंचायत अधिनियम को किस वर्ष लाया गया था? यानी पेशा कानून जो कब आया था? 1996 को। नेक्स्ट है आज का आखिरी सवाल, पेशा द्वारा ग्राम सभा को निम्न शक्तियां प्रदान की गई है। तो पहला है परंपराओं और रिवाजों व उसकी सांस्कृतिक पहचान बनाए रखना, सही है। विवादों के समाधान हेतु परंपरागत तरीकों का संरक्षण करना, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, दोनों सही है। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। अगला पचास प्रश्न जो है हम अगले वीडियो में करने वाले हैं। वीडियो काफी लंबा हो जाता है गाइज, इसीलिए जो है मैं वीडियो को पूरा नहीं बनाती हूँ एक बार में, क्योंकि फिर अपलोड नहीं होता है वीडियो। तो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।